तो हेलो दोस्तों, welcome back. जैसा कि हर एक नए टॉपिक से आता हूँ, आज एक टॉपिक लेकर आया हूँ। आज जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं snails हैं मेरे पास, snails पेरेंट्स हैं और साथ में उसकी बेबीज़ भी हैं। तो देखिए यहाँ पर चार बेबीज़ हैं, ये तकरीबन एक महीने के बेबीज़ जो है हैं, इतने बड़े हो चुके हैं। मेरे पास जो है टैंक में तकरीबन पाँच से छः सौ ये अंडे लेकर चुके हैं। और इनका हैच करने का तरीक़ा क्या होता है कि हैच जो है ऑटोमेटिकली होते हैं। इनको क्या करना है, थोड़ी गर्मी के यहाँ जहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है वहाँ पर रख देना है, पानी में नहीं रखना है इनके अंडों को। ये ख़ुद लाकर ऊपर रख देते हैं, तो वही छोड़ दें या उसको निकाल कर एक डब्बे में रख कर टिश्यू पेपर के अंदर रख दें तो वो हैच हो जाएंगे। जब ये ब्लैक कलर के हो जाएंगे तब उनको आप नॉर्मल टैंक में डाल सकते हैं, या उसी में छोड़ दें टैंक के बाहर ही जो वहाँ पर अंडे लेकर रहते हैं, उसमें थोड़े चांसेस हैं कि वो ले हो जाएं। बहुत सारे लोग कंप्लेंट करते हैं कि भाई मेरे भी snails जो है लेकर आया हूँ लेकिन अभी तक ब्रीड नहीं कर पाए, क्या करूँ। देखिए इसमें मेल और फीमेल नहीं होते, जैसे मैंने बताया कि मेल फीमेल नहीं होते, ये दोनों डिसाइड करते हैं। जो स्ट्रॉन्गन होता है वो मेल हो जाता है, जो वीकन होता है वो फीमेल बनकर इस तरह ये अंडे लेकर देते हैं। और अंडे जो है अप्रॉक्सीमेटली ये हफ्ते महीने में एक बार ले करते रहते हैं। साल में आठ सौ से ज़्यादा ये अंडे ले कर देते हैं अगर एक टैंक में दो डालकर रखेंगे तो। ये टैंक में जहाँ पर मेरे पास जो यहाँ पर टैंक है उसमें रखा हुआ हूँ, देख सकते हैं इस टैंक में मैं रखा हुआ था। अभी इसमें भी तकरीबन पाँच सौ या छः सौ अंडे इसके अंदर ऑलरेडी स्टॉक हैं। तो देख सकते हैं, मैं करीब में आपको अगर चाहे तो आप दिखा सकता हूँ कहाँ पर देते हैं। ये इस तरह ऊपर आकर देखिए यहाँ पर इस तरह लेकर के चले जाते हैं, तो उसको वहीं पर छोड़ दें तो ऑटोमेटिकली ये क्या होते हैं, हैच हो जाते हैं। लेकिन क्या होता है, जहाँ यहाँ पर जो मेरे पास goldfish है, ये goldfish क्या करती है, जब उसकी टीनी टीनी छोटे snails के बच्चे होते हैं उनको खा लेती हैं। वो वो स्नेल जो है इनके लिए बहुत अच्छा फूड है, उसको क्या करते हैं ये खा लेते हैं। तो इससे क्या होता है, बहुत सारे मेरे अंडे ये स्नेल जो है बेबी snails वो खा चुके थे। इसमें जो सर्वाइव कर चुके हैं हाइडिंग प्लेस होने की वजह से, क्ले पॉट्स या पीवीसी पाइप होने की वजह से इसमें छुप कर ये बड़े हो चुके हैं। तो देख सकते हैं कितने बड़े हो चुके हैं, तकरीबन एक इंच या एक इंच के करीब हो चुके हैं। ये जो पेरेंट्स हैं मैं लेकर आया था फोर्टी रुपीज़ ईच के हिसाब से। तो अब तक ये जो फ़िलहाल लाइव बच चुके हैं ये चार बचे हैं, चार या पाँच बचे हुए हैं। तो बहुत कम चांसेस होते हैं इनको ब्रीड करने के बाद हैच होने के। अगर इनको अलग रख देंगे, अलग टैंक एनवायरनमेंट देंगे, विदाउट फ़िश रखेंगे तो और ज़्यादा इनका रिज़ल्ट आ सकता है। और ये दो ढाई इंच के होते हैं तब ये ब्रीड करना शुरू कर देते हैं। इनको नॉर्मल टैंक में रखना है। और इनकी फीडिंग की बात करें, बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे हैं कि बहुत सारे कमेंट आ रहा था कि मुझे इनकी फीड के ऊपर वीडियो बनाइए, इनको क्या फीड कर दें। देखिए मैं इनको फीड नॉर्मल जो पेलेट्स होते हैं वही फीड करता हूँ। इनको क्या करना है, सिर्फ ऊपर ड्रॉप कर देना है। ड्रॉप करके देखिए मैं भी डालकर दिखाता हूँ, शायद ये आकर खाए। डेली टू टाइम्स जो है आप इनको फीड करना है। नॉर्मल प्लेट्स फीड कर सकते हैं या आप ब्लड वार्म ब्रेन भी ये खा लेते हैं। इस तरह पेलेट जो है डालकर छोड़ दें।
देखिए इस तरह कॉर्नर आकर लगते हैं तो वो पेलेट जो, जो यहाँ पर फ्लोट कर रहे हैं वो पेलेट्स वो नहीं खाते। टटर ये snails क्या है, उनको यहाँ जो फ्लोट कर रहे हैं उनको खाने के लिए दिक्कत होती है, इसलिए जो यहाँ पर जो लगे हुए होते हैं ये यहाँ से चिपके हुए आते हैं, फिर इसको अपनी तरफ करके खा लेते हैं। जैसा कि अभी मैं इस वीडियो में दिखा रहा हूँ, इस तरह ये आकर खाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप कॉर्नर्स में इस तरह इस कॉर्नर में आकर जमा हो जाए, इस तरह फूड डालें, डालकर छोड़ दें। ये बहुत स्लो पिकर रहते हैं, तकरीबन इनको 10-15 मिनट लगता है इनको खाने के लिए। देखिए एक आकर ऊपर खा रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर फूड की तरफ आ रहा है। ये अपना मुंह देखिए, ये इसका मुंह होता है जो गैस्पिंग कर रहा है, यहाँ से ये खाता है। तो ये इस तरह के जो होते हैं ये नहीं खाएंगे पेलेट्स, जो यहाँ पर कॉर्नर हैं उसको खाएंगे। देखिए किस तरह ये अपनी तरफ खींच रहा है पेलेट्स को। तो ये इस तरह अपने तरफ करके बाद में इसको खा लेते हैं, खा लेते हैं। तो डेली टू टाइम्स छो, छोटे बेबीज़ होते हैं उनके लिए भी यही पेलेट्स हैं। और आज और नॉर्मली जो आलगे होता है पानी के अंदर या ग्रेवल के अंदर या कहीं भी आलगे लगा हुआ होता है उसको भी खाकर ये जी लेते हैं। लेकिन पेलेट्स भी डालना ज़रूरी है क्योंकि आलगे इतना नहीं होता, सफिशेंट नहीं होता जो इनके लिए हो जाए। देखिए यहाँ पर एक पेलेट्स ऑलरेडी एक बेबी जो है खा रहा है, देख सकते हैं। देखिए किस तरह ये पेलेट्स अपने अंदर ले रहा है, तो ये भी ले रहा है। देखिए ये दोनों खा लिया। अगर तो इस तरह ये खा लेते हैं पेलेट। डेली टू टाइम्स आप इनको फीड करें, स्मॉल प्लेट्स डालें, छोटे बेबीज़ के लिए बेटर रहेगा। छोटे snails के लिए जो बेटा फिश के प्लेट्स होते हैं वो डाल सकते हैं, बड़े snails के लिए जो बड़े प्लेट्स होते हैं वो डाल सकते हैं। और इनकी केयर के लिए ज़रूरी है कि हफ्ते, जैसा कि ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, लिंक जो है ऊपर आ रही है यहाँ पर, आप जाकर देख के इसको फॉलो कर सकते हैं किस तरह इसको केयर करना है, किस तरह ब्रीड करना है, इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है। बस ये अपडेट था एक महीने का, एक महीने में ये स्नेल कितने बड़े हो चुके हैं और उनकी फीडिंग क्या देता हूँ मैं और ये कितने अभी मेरे पास बचे हुए हैं और इसके अंडे, इसके ऊपर मुझे अपडेट देना था। तो आज का वीडियो बस यही था। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगा। अगर हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए दूसरों के साथ। फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, गुड बाय।